हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल। Welcome back to my new video. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं youtube algorithm के 2022 के कुछ Secret आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। देखो मेरी बातें गलत भी हो सकती हैं, मैंने बहुत से यूट्यूब क्रिएटर के साथ मिलकर जो डिस्कशन किया है, कुछ ऐसे यूट्यूबर जो कि आपको tips tricks की वीडियोस बताते हैं, कुछ ऐसे यूट्यूबर जिनके 10-10 मिलियन सब्सक्राइबर हैं, कुछ ऐसे यूट्यूबर जिनकी रीच काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो उन लोगों के साथ मिलकर जो है ना मैंने कुछ चीज़ें सीखी है जो कि आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। कुछ मैं अपने अंदर के थॉट्स भी बताऊँगा जो कि मुझे लगता है। बाकी दोस्तों ऐसा नहीं है कि मैं जो भी बताऊंगा वो पूरी की पूरी चीज़ें सच होती है, बस आप वीडियो को ध्यान से देखते जाओ तो आपको पता चलेगा कि हाँ एक्चुअल में जब आप यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हो तो आपकी वीडियो वायरल कैसे होती है, यूट्यूब का एल्गोरिदम कैसे काम करता है। तो देखो यार, पहला और सबसे बड़ा सवाल है कि यूट्यूब का एल्गोरिदम काम कैसे करता है। देखो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ा फैक्ट ये है कि यूट्यूब का एल्गोरिदम कभी भी एक जैसा नहीं रहता है। जैसे कि दिन बदलते जाते हैं, टाइम बदलता जाता है, उसी हिसाब से यूट्यूब का एल्गोरिदम भी दिन ब दिन चेंज होता जाता है। इसका रीज़न ये है दोस्तों कि देखो आज से अगर मैं बात करूं 10 साल पहले की, जब मैंने यूट्यूब वीडियोस बनाना स्टार्ट किया था। अब यूट्यूब के ऊपर जो क्रिएटर थे ना वो बहुत कम हुआ करते थे उस टाइम के ऊपर, ऑडियंस भी उतनी ज़्यादा नहीं थी, बट कहीं ना कहीं क्रिएटर कम थे। तो उस टाइम पे आपस में फाइट नहीं थी। तो ऐसा होता था अगर आप अपनी वीडियो के ऊपर अच्छा वॉच टाइम लाते हो, अगर आपने थोड़ा सा अच्छा थंबनेल दे दिया तो आपकी वीडियो उस टाइम पे वायरल हो जाती थी। तो उस टाइम पे जो एल्गोरिदम था यूट्यूब का वो काफ़ी ईजी रखा गया था। लेकिन वहीं आज के टाइम की बात करूं मैं, 2022 आपको पता है स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे ना बहुत से लोग अब इकट्ठे हो गए हैं, बहुत से यूट्यूबर, छोटे छोटे बच्चे, बड़े लोग, कुछ बेरोजगार हैं, किसी के अंदर क्रेज़ है यूट्यूबर बनने का, वो सारे के सारे लोग यूट्यूब पे फोकस कर रहे हैं। तो ऐसे माना दोस्तों कंपटीशन बढ़ गया है, जिसकी वजह से क्या है कि यूट्यूब का एल्गोरिदम भी डे पर डे डे पर डे जो है वो स्मार्ट होता जा रहा है। एंड ट्रस्ट मी गाइस कि ये आज की डेट में बहुत ही डिफिकल्ट हो चुका है और आने वाले कुछ टाइम में ये और भी डिफिकल्ट होता चला जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि आप सोच रहे होंगे कि एल्गोरिदम एक्चुअली काम कैसे करता है। सही बताऊं तो ये आपको यूट्यूब के ऊपर कोई भी यूट्यूबर नहीं बता सकता, ये आप मेरे से लिख के ले लो। फिर आप बोलोगे भाई अगर ऐसा कोई यूट्यूबर बता नहीं सकता तो आप क्यों ऐसे हमारा टाइम खराब कर रहे हो, आप क्यों वीडियो के टाइटल में ये डाल रहे हो। देखो यार, मैं भी एक यूट्यूबर हूँ, बहुत सारे मेरे ऐसे भाई हैं जो कि यूट्यूब tips tricks के रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं, वो अपने एक्सपीरियंस से आपको कुछ अच्छा से अच्छा दिखाने की कोशिश करते हैं। और दोस्तों होता क्या कुल मिला के पता है, लास्ट में आकर वो लोग भी ये मान लेते हैं कि यार youtube algorithm समझ में नहीं आने वाला। बट हाँ, मैं ये बोलता हूँ कि आप उनकी वीडियोस देखना मत छोड़िए, क्योंकि वो कुछ भी सिखाएंगे आपको अपने एक्सपीरियंस से सिखाएंगे, जो चीज़ें उन्होंने रियलाइज़ करी होती है। तो मुझे लगता है सारे के सारे जो यूट्यूबर है वो कंफ्यूज इसलिए रहता है क्योंकि यार देखो यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है ना वो सारे यूट्यूब क्रिएटर के लिए सेम नहीं है, ऐसा मेरा मानना है। आप लोगों को अच्छी तरह से पता है मेरे पास एक टेक्निकल चैनल है, मेरे पास एक ब्लॉगिंग का भी चैनल है। अब देखो टेक्निकल चैनल के ऊपर जब मेरी वीडियोस में ऑडियंस टेंशन जो है वो अच्छी आ जाती थी तो मेरी वीडियो चलना शुरू कर देती थी। अब वहीं पे मैं बात करूं मेरे ब्लॉगिंग चैनल की, उसके ऊपर अगर मेरे को 60% की ऑडियंस रिटेंशन भी आती है तो भी मेरी वीडियोस नहीं चलती हैं। तो अब मैं आपको समझा दूं कि एक्चुअली यूट्यूब क्या चाहता है आप लोगों से, ठीक है। और क्रिएटर तो इसीलिए कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि भाई आपका टेक का चैनल है, मेरा ब्लॉग का चैनल है। आप देखो कि मेरे चैनल के ऊपर साठ परसेंट ऑडियंस रिटेंशन है, मेरे चैनल के ऊपर सी टी आर हाई है, आपके ऊपर वो चीज़ें भले ही मेरे से कम होगी लेकिन आपका चैनल जो वो अच्छा ग्रो हो रहा होगा। तो यूट्यूब का एल्गोरिथम आप मानिए ना मानिए, जहां तक मुझे लगता है हर एक यूट्यूब चैनल के लिए अलग अलग बना है, कैटेगरी वाइज ये डिफाइन है। जो टेक्निकल चैनल है उनके लिए अलग है, जो टिप्स ट्रिक्स के चैनल है उनके लिए अलग है, जो व्लॉगिंग के चैनल है, जो म्यूजिक के चैनल है, उन लोगों के लिए अलग अलग तरीके से काम करता है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं एक और चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ कि एल्गोरिथम के कुछ छोटे छोटे सीक्रेट जो मैंने सीखे हैं यूट्यूब से अपने एक्सपीरियंस से। देखो आज के टाइम में ना आपको अगर यूट्यूब के ऊपर अपना चैनल चलाना है तो आप ये समझ लो कि आपको एक दुकान चलानी है यूट्यूब के ऊपर। अब देखो आपके पास कंटेंट इज किंग, इसमें कोई भी डाउट नहीं है, आपके पास कंटेंट तो आपका अच्छा होना ही चाहिए। बट कई लोगों का कंटेंट अच्छा होने के बाद भी वो ग्रो नहीं कर पाते हैं। इसका रीज़न क्या है? मैंने आपको कहा था ना कि आज के टाइम पे बहुत सारे यूट्यूब क्रिएटर इकट्ठे हो गए, सब चाहते हैं मैं वीडियोस बनाऊं, मैं वीडियोस बनाऊं, मैं अपलोड करूं, मैं अपलोड करूं। तो ऐसे में दोस्तों अब आपके मार्केट में ना दुकानें बहुत सी हो गई हैं। अब मान के चलिए आपके पास कंटेंट तो अच्छा है, आपके पास करोड़ों के हीरे जवाहरात पड़े हैं, लेकिन दोस्तों अगर आप कस्टमर को अपनी दुकान तक ला ही ना पाए तो उस करोड़ों के हीरे और जवाहरात का क्या फ़ायदा, आप खुद सोचिए। तो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों 2022 में आप कंटेंट को तो इम्प्रूव करिए करिए, लेकिन अपने टाइटल और थंबनेल के ऊपर ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि इन चीज़ों के ऊपर मैं काफ़ी टाइम से बोलता आ रहा हूँ कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कंपलसरी हैं। एक टाइम था जब कुछ भी थंबनेल लगाओ तो लोग देख लेते थे। एक टाइम ऐसा भी आया कि जब बड़े-बड़े सांप वो एनाकोंडा वाली वीडियोस दिखाते थे, 50 फुट लंबा सांप, ऐसे छोटे-छोटे बच्चे आते थे और उनके वीडियो पे 50-50 मिलियन व्यूज़ होते थे। तो वो क्लिक वेट वाला टाइम भी गया। आज के टाइम में लोग इतने स्मार्ट हो चुके हैं, आपने देखा होगा मेनी व्लॉगर्स के आपने थंबनेल देखे होंगे, वो थंबनेल में कुछ लिखते ही नहीं है, क्योंकि लोग भाई उस चीज़ को देखना चाहते हैं जो उन्हें लगे कि रियल है। तो आपको भाई इस चीज़ के ऊपर सबसे ज़्यादा जो वो ध्यान देना अपने टाइटल और अपने थंबनेल के ऊपर। कहाँ से टाइटल ढूंढना है, कहाँ से थंबनेल लाना है, ये चीज़ मैं आपको नहीं बता सकता, क्योंकि मैंने आपको बताया कि हर एक यूट्यूबर की अलग-अलग कैटेगरी होती है, अलग-अलग चैनल होते हैं। आपका कंटेंट क्या है वो मुझे नहीं पता है। बाकी यार सच तो यही है कि यूट्यूब के एल्गोरिथम को कोई भी कभी भी पकड़ नहीं पाएगा, हर टाइम ये चेंज होता रहेगा टाइम के साथ साथ में। और दोस्तों सही बताऊं तो मेरे जैसे जितने भी भाई जो यूट्यूब टिप्स ट्रिक्स के रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं, आप खुद से सोचना यार उनके दिमाग क्या करेंगे। हम कुल मिला के ज़्यादा से ज़्यादा 50 या 100 लोग हो गए वहाँ पे कि एक करोड़ों की कंपनी जो कि लार्जेस्ट गूगल का एक प्रोडक्ट है, जिसके ऊपर कि भाई सबसे ज़्यादा research होते हैं, आपको पता है सेकंड लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म यूट्यूब ही होगा। तो उसके ऊपर मुझे नहीं लगता कि इतने ज़्यादा एम्प्लॉय, इतने ज़्यादा मतलब यार टैलेंटेड लोगों का, पढ़े लिखे लोगों का, और इतने ज़्यादा मतलब जो हैकर से लेकर डेवलपर जो तक डेवलपर तक जो लोग हैं उनका माइंडसेट लगा हुआ है तो हम लोग उस चीज़ को डिफीट कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं। बट हल्के हल्के कुछ tips tricks जो चीज़ें की होती हैं वो मैं आप लोगों तक बताता रहूँगा, बाकी भी मेरे भाई लोग बताते रहते हैं। बाकी सच ये है कि किसी को भी, जहाँ तक कि मैंने बात करके देखी है, ट्रस्ट मी, ऐसा कोई Secret, कोई भी ऐसी चीज़ जिसको लगाने से वीडियोस वायरल हो जाती हो वो पता नहीं है। बस याद रखना, अपने थंबनेल, टाइटल, कंटेंट आपका किंग है। और तीसरी चीज़ जो मैंने बताई कि रेगुलर होना, भाई रेगुलर होना इंपॉर्टेंट चीज़ है। ऐसा नहीं है कि दो वीडियो डाली व्यूज़ नहीं आ रहे तो चलो भाई छोड़ो यार, अब क्या करूँगा काम, भाई काम मत छोड़ो कभी भी, आप कंटिन्यू रहो, लगे रहो, दिन रात लगे रहो, आप छोड़ो मत उस चीज़ को। मैं खुद भी सही बताऊं तो मैं खुद भी इन चीज़ों से हार जाता हूं। मैं सोचता हूं कि मैं हमेशा तीसरे दिन आपके लिए 11 बजे वीडियो दे पाऊं, ऐसी कुछ कंडीशन आ जाती है जिसकी वजह से मैं नहीं कर पाता हूं, पूरी कोशिश करता हूं, बट ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते हो। अगर आप ये चीज़ करके दिखाते हो तो मैं भी लिख के देता हूँ कि यूट्यूब के एल्गोरिथम को आप लोग डिफीट कर सकते हो अगर आप रेगुलर वीडियोज़ बनाते हो और मैंने जो चीज़ें कही उनके ऊपर ध्यान देते हो तो। बाकी दोस्तों साल अभी शुरू ही हुआ है, तो बाकी जैसी जैसी हल्की बल्कि tips tricks मुझे पता चलती जाएगी youtube algorithm के रिलेटेड, वो इस यूट्यूब चैनल के ऊपर आपके साथ मैं शेयर करता रहूंगा। सो I hope दोस्तों कि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूले। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। आपसे फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। भगवान के शुभ, take care and bye bye.